नमस्कार, Hindi sahitya warta में आप हैं इस वक्त सुभाष ठाकुर के साथ। Nta ugc net विषय हिंदी की तैयारियों के अंतर्गत हम अपनी Mock Test की जो श्रृंखला है उसको कर रहे हैं और इसके अंतर्गत हमने जून 2019 में जो परीक्षा हुई थी उसका जो पूरा का पूरा हिंदी का जो प्रश्न पत्र था उसको हल किया था। तो आज हम लेकर आए हैं जून 2018 का जो प्रश्न पत्र है उसको हम कल हल करने की कोशिश करेंगे। अगर आपने वो पहले वाली हमारी वीडियोस Mock Test की नहीं देखी हैं तो आप प्लेलिस्ट में जाकर एमसीयू के नाम से जो हमारी प्लेलिस्ट बनी है उसको चेक कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, बिना देर किए शुरुआत करते हैं आज के लेक्चर की। सबसे पहले हम देख लेते हैं प्रथम प्रश्न। इसमें देखिए क्या क्या कहा गया है कि आभ्यंतर प्रयत्न के अनुसार वर्णों के भेद हैं। तो देखिए आभ्यंतर प्रयत्न के अनुसार जो वर्णों के भेद हैं, विकल्प हैं देखिए तीन हैं, चार हैं, दो या फिर पाँच। तो देखिए इसका जो सही आंसर होगा वो होगा विकल्प नंबर दो। तो इसका सही उत्तर क्या होगा, चार। तो आभ्यंतर प्रयत्न के अनुसार वर्णों के कितने भेद हैं, चार भेद हैं। तो ये मैंने आपको अपनी जो पहले वाली वीडियोस हमारी हुई थी, जब अब पहली यूनिट में ही हमने इसको कंप्लीट किया था, क्लियर किया था, तो वहाँ पर आपको ये चीज़ विस्तार से मिल जाएगी। यहाँ पर मैं सिंपली आपको इतना ही बता रहा हूँ कि इसके कितने भेद हैं, है ना। तो ये चार हैं। चलिए अगला प्रश्न देख लेते हैं हम। निम्नलिखित में से पश्चिमी हिंदी की बोली नहीं है। तो इस वाले प्रश्न को भी हमने बहुत अच्छे से उस यूनिट में समझा है, जहां पर भी हमारा जो बोलियों वाला लेसन है उसको हमने अच्छे से किया हुआ है। तो आप वो भी हमारे प्लेलिस्ट में जा कर के उसको भी चेक कर सकते हैं। क्लियर है। तो देखिए इसमें ब्रज भाषा है, कनौजी है, बुंदेली है या फिर मगही है। तो हमने यहाँ पर देखना यही है कि पश्चिमी हिंदी की बोली जो क्या है, नहीं है। तो दोस्तों ये बहुत महत्वपूर्ण है क्योंकि यहाँ से हर बार एक प्रश्न बोली से पूछा ही पूछा जाता है। या तो बोली के क्षेत्रों के बारे में पूछा जाता है, या फिर जो भी हमारी उपभाषाएं हैं उनके अंतर्गत कौन सी बोलियाँ आती हैं, या फिर आपका जो अपभ्रंश है, ठीक है, उनसे पूछा जाता है कि किन किस अपभ्रंश से ये विकसित है, चाहे शौरसैनी है चाहे अन्य है। तो यहाँ से इस तरीके से एक प्रश्न बनता ही बनता है। तो एमसीक्यूज़ करने का फ़ायदा ये है कि हमें प्रीवियस ईयर के पेपर से ये पता चल पड़ता है कि किस तरीके से प्रश्न पूछे जा रहे हैं। तो इससे पहले हमने जो अलग-अलग प्रश्न किए हैं उसमें देखिए, उसमें भी यहीं से प्रश्न पूछे जा रहे थे, भाषा वाले यूनिट से ही बहुत सारे प्रश्न थे और यहाँ भी क्या है, वहीं से ही प्रश्न पूछे जा रहे हैं। तो देखिए यहाँ पर पूछा है पश्चिमी हिंदी की बोली नहीं है, तो ब्रज है, कन्नौजी है या फिर बुंदेली है या फिर मगही है। तो इसका जो सही उत्तर होगा देखिए विकल्प नंबर चार क्या है, मगही। ठीक है, अगला प्रश्न देख लेते हैं हम, प्रश्न नंबर तीन। सिद्ध साहित्य के अंतर्गत चौरासी सिद्धों की वे साहित्यिक रचनाएं आती हैं जो प्राकृत में लिखी गई हैं या पैशाची अपभ्रंश में लिखी गई हैं या पूर्ववर्ती अपभ्रंश में लिखी गई हैं, या फिर विकल्प नंबर चार है देखिए तत्कालीन लोक भाषा हिंदी में लिखी गई हैं। तो देखिए सिद्ध साहित्य के बारे में भी हमने एक पूरा का पूरा लेक्चर तैयार किया हुआ है। तो यहाँ पर सिंपल मैं आपको सिर्फ इसका आंसर बता रहा हूँ और इस वीडियो में सिर्फ इतना ही बता रहा हूँ कि किस तरीके का प्रश्न पूछा जा रहा है जब से एनटीए इस एग्जाम को कंडक्ट करवा रहा है। तो ये देखिए पूरा डीप जाके हमें पढ़ना पड़ेगा इस चीज़ को भी। कुछ एक प्रश्न है जो सिंपल साधारण से पूछ लिए गए हैं, लेकिन कुछ एक प्रश्न कैसे हैं जिनमें हमें पढ़ने की ज़रूरत है, है ना, कि हमें उसको कंप्लीट जाके पढ़ना पड़ेगा, है ना। तो देखिए ये वाला प्रश्न ठीक वैसे ही कौन सी रचनाएं आती हैं इसमें जो प्राकृत में लिखी हैं या फिर पैशाची में लिखी हैं। तो देखिए इसका जो सही उत्तर होगा कि तत्कालीन लोक भाषा हिंदी में लिखी गई हैं। तो सिद्ध साहित्य के अंतर्गत वही आता है ना, जो हड़प्पा वगैरह का जो समय था, तो उस वक्त जो भाषा थी अपभ्रंश, वो कैसी थी, वो लोक भाषा में परिवर्तित होती जा रही थी, ठीक है। तो इसका जो सही उत्तर क्या होगा, विकल्प नंबर चार, तत्कालीन लोक भाषा हिंदी में लिखी गई है। क्लियर है। आगे अब देख लेते हैं हम अगला प्रश्न। कबीर के निर्गुण पंथ का आधार भारतीय वेदांत और सूफियों का प्रेम तत्व है, यह विचार किसका है? तो देखिए कबीर के संदर्भ में पूछा गया है। ये बात मैंने पहले भी अपनी पहले वाली वीडियो में कही थी कि कबीर, सूर, जायसी और तुलसी, इनके बारे में कुछ ना कुछ पंक्तियां जरूर पूछी जाती हैं कि वो किसने कही हैं, क्योंकि ये चार जो हैं वो महत्वपूर्ण हैं हमारी भक्ति काल में। इनसे संबंधित कुछ ना कुछ प्रश्न जरूर पूछे जाते हैं, या कबीर की कोई उक्ति दी दी जाती है, या कबीर का कोई दोहा दे दिया जाता है, ठीक है, उसमें उसका आशय पूछ लिया जाता है। तो कबीर, सूर, तुलसी और जायसी, इनके बारे में जरूर पढ़ना हमें पड़ेगा, ठीक है। तो देखिए कबीर निर्गुण पंथ के आधार का आधार क्या है, भारतीय वेदांत और सूफियों का प्रेम तत्व है। यह विचार किसने दिया था? तो इसका जो सही उत्तर क्या होगा, देखिए आचार्य रामचंद्र शुक्ल, सांकृत्यायन, हजारी प्रसाद या फिर गोविंद त्रिगुणायत। तो ये बात कही है आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी ने, है ना। तो आचार्य रामचंद्र शुक्ल का हिंदी साहित्य का इतिहास, मैं बार बार हर अपनी लेक्चर में, अपने वीडियो में ये कहता हूँ कि शुक्ल के इतिहास को हम दरकिनार कर ही नहीं सकते जब हम N T A U G C NET Hindi की तैयारियां कर रहे हैं। ना सिर्फ एनटीए के लिए, जो भी हम परीक्षा हिंदी से संबंधित देते हैं, आचार्य रामचंद्र शुक्ल का इतिहास बहुत महत्वपूर्ण है उसके लिए। क्लियर है। तो इसका सही आंसर भी क्या है, आचार्य रामचंद्र शुक्ल है। अगला प्रश्न है देखिए, केवल प्रेम लक्षणा, तो यहां पर लक्षण हो गया, इसको आप ठीक कर लीजिएगा। केवल प्रेम लक्षणा भक्ति का आधार ग्रहण करने के कारण कृष्ण भक्ति शाखा में अश्लील विलासिता की प्रवृत्ति जागृत हुई, यह विचार किसका है? तो देखिए यह विचार भी किसका है, जॉर्ज ग्रियर्सन, मिश्र बंधु, शुक्ल या फिर रामकुमार वर्मा। तो देखिए ये बात भी किसने कही है, ये भी आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी ने ही कही है। क्लियर है। उसके बाद आता है देखिए अगला प्रश्न, इसमें कहते हैं कि प्राणचंद चौहान का संबंध भक्ति की किस शाखा से है? तो देखिए भक्ति शाखा को अलग अलग भागों में विभाजित किया गया है, ये भी हमने अच्छे से इसको समझा है। सो तो जो प्राणचंद चौहान हैं उनका संबंध किस भक्ति की शाखा से है, ये प्रश्न यहाँ पर पूछा गया है। तो देखिए जो प्राणचंद चौहान थे ये किससे थे, विकल्प नंबर एक होगा इसका सही उत्तर, राम भक्ति शाखा से। क्लियर है। तो देखिए जैसे ये चार शाखाएं हो गई, देखिए ये भक्ति की जो शाखा हैं अलग अलग है ना, चाहे सगुण हो, निर्गुण हो, ज्ञान मार्गी हो या फिर आपकी प्रेम मार्गी हो, तो इनमें क्या है, इनके जो प्रमुख प्रमुख कवि हैं, है ना, उनके बारे में जानना बहुत ज़रूरी है कि किसका संबंध किससे है, कौन राम भक्त कवि है, कौन कृष्ण भक्त है, है ना। तो इनके बारे में जानकारी होना बहुत ज़रूरी है। थोड़ा थोड़ा ये पूछ लिया जाता है, कई बार हर नाभादास को पूछा जाता है, नंददास, इनको अक्सर दे दिया जाता है कि इनमें से कौन सा कृष्ण भक्त है, कौन सा राम भक्त है। तो देखिए यहाँ पर प्राण चौ प्राणचंद चौहान को पूछा गया है। क्लियर है, इस तरीके से प्रश्न को देखना है आपने। अगला प्रश्न है देखिए, भंवर गीत किसकी रचना है? तो बहुत बार पूछा जाता है ये वाला सवाल कि भंवर गीत किसकी रचना है, सूरदास, नंददास, चतुर्भुज दास या फिर आपका कृष्णदास। तो ये जो है देखिए ये है विकल्प नंबर दो, इसका सही उत्तर होगा नंददास की रचना। तो नंददास की रचनाएं बहुत महत्वपूर्ण हैं, ये भी पूछ ली जाती हैं, इनके बारे में पढ़ना जरूरी है। नंददास जो कृष्ण भक्त कवि थे, ठीक है। आगे है देखिए, राजनीतिक रूप से रीतिकाल मुगलों के शासन की वैभव के चरम चरमोत्कर्ष का युग है, उत्थान का युग है, या विस्तार का युग है, या चरमोत्कर्ष के बाद उत्तरोत्तर ह्रास और पतन का युग है। तो देखिए रीतिकाल के बारे में पूछा गया है कि राजनीतिक रूप से जो रीतिकाल मुगलों के शासनकाल के वैभव का क्या था भाई, है ना, चरमोत्कर्ष काल था या फिर उत्थान था या विस्तार था या फिर उत्तरोत्तर ह्रास और पतन का युग था। तो इसका जो सही उत्तर क्या होगा, विकल्प नंबर चार। तो वहां पर क्या हो गया, चरमोत्कर्ष के बाद क्या हो रहा था, उत्तरोत्तर ह्रास और पतन का युग था वो, है ना, रीतिकाल। क्लियर है। आगे देखिए, कवि ठाकुर ने किस राजा के कटु वचन कहने पर मयान से तलवार निकाल ली और कहा, सेवक सिपाही हम उन राजपूतन के, दान युद्ध जुर्बे में निकू जे ना मुरके। तो देखिए ये वाली पंक्तियां किस राजा के कटु वचन कहने पर म्यान से तलवार निकाल कर म्यान से तलवार निकाल ली और कहा, तो किसने कहा था ये, कवि ठाकुर ने। तो यहाँ से एक प्रश्न हमारा ऑटोमेटिकली बन रहा है कि ये पंक्तियां किसकी हैं, ठाकुर की हैं। सेवक सिपाही हम उन राजपूतन के, तो किस राजा के कटु वचन के कहने पर उन्होंने ये निकाले थे। देखिए विकल्प हैं अनूपगिरी उर्फ हिम्मत बहादुर, जगत सिंह, राजा परीक्षित या फिर महाराज उदित नारायण सिंह। तो ये बात कही थी इन्होंने जो अनूपगिरी उर्फ हिम्मत बहादुर थे, विकल्प नंबर एक। क्लियर है, इनके लिए इन्होंने ये बात कही थी। तो ये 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 वाली चीज़ भी आपको आचार्य रामचंद्र शुक्ल की पुस्तक में अच्छे से वहाँ पर विस्तार से समझाई हुई है कि क्यों इन्होंने कही थी। तो चलिए अगला प्रश्न देख लेते हैं। अगला है कि निम्नलिखित में से कौन सी रचना ठाकुर जगमोहन सिंह की नहीं है। तो देखिए ठाकुर जगमोहन सिंह है ना, जो हमारे भारतेंदु युग के जो प्रमुख कवि हैं, क्या कई बार भारतेंदु मंडल के कवियों को पूछा जाता है कि उनमें कौन कौन से हैं, है ना, तो वो भी हमें पता होना चाहिए, क्योंकि कुछ एक इनकी छोटी छोटी रचनाएं ज़्यादा नहीं है, सिर्फ भारतेंदु की बहुत ज़्यादा हो सकती है रचनाएं हैं, लेकिन उनकी भी कुछ प्रमुख रचनाएं पूछी जाती हैं। लेकिन जो अन्य हैं देखिए, चाहे जगमोहन सिंह हो, नारायण चौधरी प्रेमगन हो, प्रताप नारायण मिश्र हो, उनकी भी थोड़ी थोड़ी ली जाती हैं। तो इनकी पंक्तियाँ वैसे हैं ही कम, तो उनको हमें क्या है एक बार याद करना बहुत ज़रूरी है, ठीक है। इनको देख लेना कि कौन कौन से उन्होंने लिखी है। तो देखिए प्रेम संपत्ति लता, श्यामालता, श्यामा सरोजनी और प्रेम प्रलाप। तो कौन सी रचना ऐसी है जो ठाकुर जगमोहन सिंह की नहीं है, ये पूछा गया है। तो देखिए इनकी जो दो हैं, इनमें सब में क्या लगा है ऊपर, लता, दो में लता वाली तो है ही है, श्यामा लता, प्रेम संपत्ति लता, श्यामा सरोजनी, तो ये इनकी तीनों हैं, ठीक है। प्रेम प्रलाप इनकी नहीं है, ये किसके, भारतेंदु हरिश्चंद्र की। क्लियर है। तो आगे अब हम देख लेते हैं अगला प्रश्न। बगियन बसंत बसेरो कियो बसिए ते ही त्यागी तपाइए ना, दिन काम कुतूहल के जो बने तिन बीच वियोग बुलाइए ना। तो ये पंक्ति किसकी है देखिए, विकल्प हैं प्रताप नारायण मिश्र, बद्रीनारायण चौधरी प्रेमघन। देखिए वही कवि आ रहे हैं जिनकी बात मैंने पहले कर ली है ना, जो भारतेंदु मंडल के कवि हैं, तो इनकी पंक्तियों के बारे में ही पूछा गया है। तो ये किसकी है, ठाकुर जगमोहन सिंह की है या फिर भारतेंदु हरिश्चंद्र की है। तो ये हैं देखिए विकल्प नंबर दो, बद्रीनारायण चौधरी प्रेमघन की पंक्तियां। क्लियर है ना। तो अगला प्रश्न देख लेते हैं हम। आज रात इससे परदेशी चल की जो विश्राम यहीं, जो कुछ वस्तु कुटी में मेरे करो ग्रहण संकोच नहीं। तो अब एक बार फिर से देखिए, अब ज़्यादातर क्या है, ज़्यादातर पंक्तियों को पूछा जा रहा है, ठीक है। हालांकि ये वाला जो प्रश्न पत्र है ये कब का है, ये उस समय से पहले से जब हमारा जो पाठ्यक्रम है एक तरीके से निर्धारित नहीं किया गया था, है ना। पाठ्यक्रम उसका अलग था, लेकिन उसके बाद जब होना परीक्षा इसकी हुई, उसके बाद क्या कर दिया कि इसमें थोड़ा सा चेंजेस कर दिए, है ना। हमें स्पेसिफिक दे दिए कि इन इन राइटर्स को अब हमने पढ़ना है, लेकिन ये उससे पहले की हैं। हो सकता है कि इस तरीके से पूछ ली जाए, फिर भी हम इनको याद कर लेते हैं कि ये पंक्तियाँ किसकी है। तो ये जो महत्वपूर्ण पंक्तियाँ देखिए ये किसकी हैं, इसका जो सही उत्तर होगा श्रीधर पाठक। तो ये एकांतवासी योगी से ली गई हैं रचनाएं। क्लियर है। अगला प्रश्न हम देख लेते हैं कि क्या है, आवारा मसीहा किसके जीवन पर आधारित है। तो ये प्रश्न बताने की जरूरत नहीं है क्योंकि ये प्रश्न बहुत बार परीक्षा में पूछा गया है और ऐसा कभी नहीं हुआ कि इस प्रश्न को जो है एक या दो परीक्षाओं को छोड़ने के बाद पूछा ही पूछा जाता है। क्लियर है ना। तो इसका जो सही उत्तर क्या है आपको सबको पता है कि ये शरत चंद्र के जीवन पर आधारित है। उसके बाद आता है बर्बरता की पहली सीढ़ी से सभ्यता की अंतिम सीढ़ी तक युद्ध मनुष्य जाति का साथ देता आया है, यह कथन किस निबंध से उद्धृत है। तो देखिए उत्साह, युद्ध और नारी, जीवन का व्यवसाय, मजदूरी और प्रेम। तो ये वाला जो पंक्तियां ली गई हैं, ये कथन जो लिया गया है ये लिया गया है युद्ध और नारी से। हालांकि अब हमारे पास फिर से क्या कर दिए हैं कि स्पेसिफिक कर दिए हैं कि जो हमारे दस ग्यारह जो निबंध लगे हैं उनमें से ही पूछा जाएगा, खासकर इस तरीके की पंक्तियां ये नहीं पूछी जाएंगी, लेकिन फिर भी हमें याद होना चाहिए थोड़ा थोड़ा जो प्रमुख प्रमुख हैं उनके बारे में। चलिए अगला प्रश्न देख लेते हैं। निम्नलिखित में से किस कहानी में अति व्यस्त कामकाजी आदमी की और संतुष्ट पत्नी को विषय वस्तु, यहाँ पर विषय हो गया, इसको आप ठीक कर लीजिएगा, विषय वस्तु बनाया गया है, ठीक है ना। देखिए क्या चीजें हैं, अतिव्यस्त कामकाजी आदमी की और संतुष्ट पत्नी को विषय वस्तु बनाया गया है। ग्रामोफोन का रिकॉर्ड, नीलम देश की राजकन्या, बाहुबली या फिर दृष्टिदोष। तो देखिए इसका जो सही उत्तर होगा विकल्प नंबर एक, ग्रामोफोन का रिकॉर्ड। क्लियर है? तो ग्रामोफोन का रिकॉर्ड किसकी कहानी है ये आप मुझे कमेंट सेक्शन में जाकर बता सकते हैं। चलिए अगला प्रश्न देख लेते हैं। निम्नलिखित में से किस उपन्यास में रईस साहूकार मदन मोहन की अंग्रेजी सभ्यता की नकल और अपव्यय की कथा है? क्लियर है? तो देखिए उपन्यास में रईस साहूकार मदन मोहन, तो हो सकता है मदन मोहन पात्र पूछ लिया जाए कि किसका है, तो ये भी इसी प्रश्न से क्या होगा, क्लियर हो जाएगा। नूतन ब्रह्मचारी, परीक्षा गुरु, आदर्श दंपति या फिर प्रणयनी परिणय। तो इसका देखिए जो सही उत्तर होगा वो होगा विकल्प नंबर दो, परीक्षा गुरु। तो इसीलिए इसको क्या कहा था, अंग्रेजी से आपने याद रखना कि अंग्रेजी सभ्यता की नकल और अपव्यय की कथा है, ठीक है। तो यहां से किसको कहा गया है, ये परीक्षा गुरु है ना, इसमें है ये, क्लियर है। तो और मदन मोहन भी अगर किसी का पात्र है किसी उपन्यास का तो वो भी क्या होगा, परीक्षा गुरु का ही होगा। नेक्स्ट है देखिए, पर्णदत्त जयशंकर प्रसाद के किस नाटक का पात्र है? कल्याणी परिणय, राज्यश्री, स्कंदगुप्त, अजातशत्रु। तो देखिए पर्णदत्त प्रसाद के नाटक हमारे पाठ्यक्रम में भी शामिल हैं, स्कंदगुप्त है, चंद्रगुप्त हैं, दोनों शामिल हैं। तो इसका जो सही उत्तर है देखिए वो है स्कंदगुप्त। तो इनके जो पात्रों को पढ़ना बहुत ज़रूरी है। ये बात मैं अक्सर वीडियो में अपने कहते रहता हूँ कि जो उपन्यास हैं, जो कहानी है, जो नाटक हैं, इनके प्रमुख पात्रों के बारे में हमें जानकारी होनी चाहिए, या तो उनके कथन या फिर कौन-कौन से उसमें पात्र हैं। तो पर्णदत्त किस में है, स्कंदगुप्त में है। चलिए अगला प्रश्न देख लेते हैं, हिंदी साहित्य बीसवीं शताब्दी आलोचना ग्रंथ। तो देखिए अब आलोचना से प्रश्न पूछा गया, पहले नाटक से था, ठीक है, उससे पहले क्या था आपका, कहानी से था, ठीक है। तो यहाँ पर किससे पूछ लिया गया, अब आलोचना से पूछा गया है कि हिंदी साहित्य बीसवीं शताब्दी आलोचना ग्रंथ के लेखक कौन हैं? शांति प्रिय द्विवेदी हैं, नंद दुलारे वाजपेयी जी हैं, या फिर आपका नेमीचंद्र जैन जी हैं, फिर शिवदान सिंह चौहान हैं। तो देखिए इसका जो सही उत्तर होगा वो होगा नंद दुलारे वाजपेयी। और ये इन्होंने कब लिखा था, 1942 में। क्लियर है। अगला प्रश्न देख लेते हैं, आचार्य भरत के रससूत्र के व्याख्याता शंकुक के सिद्धांत का नाम क्या है? तो देखिए ये चार जो व्याख्याता हैं, ठीक है ना, शंकुक, भटलोट, भटलोलट, ठीक है, और जैसे आपका अभिनव गुप्त है, और चौथे एक और है भट्टनायक। तो ये चार क्या हैं, इनके जो सिद्धांत हैं इनको हमेशा पूछा जाता है, ठीक है। देखिए शंकुक के सिद्धांत का नाम क्या है, अनुभूतिवाद, यो भोगवाद, अभिव्यक्तिवाद या फिर आरोपवाद। तो शंकुक का जो था देखिए वो था अनुमितिवाद। यहाँ पर अनुभूति हो गया है, अनुभूति की जगह क्या होगा, अनुमिति होगा। क्लियर है।
विकल्प नंबर एक इसका सही होगा, अनुमितिवाद। ठीक है, अनुभूति हो गया है ये, इसको करेक्ट कर लीजिएगा, अनुमितिवाद। क्लियर है उन्नीस का। फिर आता है अगला प्रश्न, देखिए निम्नलिखित में से कौन सी पुस्तक आई ए रिचर्ड्स द्वारा लिखित नहीं है? तो देखिए ये पाश्चात्य काव्यशास्त्र से पूछ लिया गया, मतलब फिर वही बात कि हर एक यूनिट से पढ़ना बहुत ज़रूरी है, चाहे भारतीय काव्यशास्त्र हो, चाहे पाश्चात्य काव्यशास्त्र हो, चाहे कहानी हो, चाहे उपन्यास हो, चाहे आपका निबंध हो, नाटक हो, या फिर आपके संस्मरण, रेखा चित्र वगैरह जो भी हो, हर एक विधा को टच किया गया है, है ना, वहाँ से प्रश्न पूछा गया है। तो यहाँ पर आई ए रिचर्ड से पूछा गया है, देखिए principle of literary criticism, notes toward definition of culture, practical criticism, Coleridge on imagination. तो देखिए इनमें से जो किसका नहीं है, जो आई ए रिचर्ड्स थे, तो इनकी थी, देखिए इनका है, देखिए notes towards definition of culture. तो ये रचना किसकी है, आई ए रिचर्ड्स की ना होकर के किसकी है, टी एस इलियट की है। क्लियर है ना। तो ये टी एस इलियट ने कब लिखी थी, 1948 में। जबकि प्रिंसिपल ऑफ लिटरेरी क्रिटिसिज्म किसकी है, ये इन्हीं की है, रिचर्ड्स की है। ये इन्होंने 1924 में लिखी। प्रैक्टिकल क्रिटिसिज्म उन्होंने उन्नीस सौ उनतीस में लिखा और कॉलरिज ऑन इमेजिनेशन ये इन्होंने 1934 में लिखा। तो ये मैं इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि ये बहुत कम चीज़ें हैं और ये पूछ ली जाती हैं, है ना, जो पाश्चात्य से। आगे देखिए, घोर अंधारे चंदमणि जिमी उजो करी, परम महासु एखु कणे दूरिय अशेष हरे। उपयुक्त दोहे में महासु का संबंध किससे है? तो देखिए इसमें बोला गया है कि जो महासु है उससे क्या अभिप्राय है। तो देखिए इसका जो सही उत्तर है, देखिए मैंने राउंड नीचे किया हुआ है, विकल्प नंबर तीन देखिए ए बी और सी, ये क्या है, ये इसमें सही है। ए देख लेते क्या है, महासुख, महासु का तत्सम रूप है। तो जो महासुख है वो किसका है, महासु का तत्सम रूप है। आगे है महासुख वज्रयानियों का पारिभाषिक शब्द है। तो ये वज्रयानियों का पारिभाषिक शब्द है। इस चीज़ को भी हमने जब हम वज्रयानियों के सिद्धों के बारे में पढ़ रहे थे, है ना, तो वहाँ पर हमने क्या है इसको अच्छे से पढ़ा हुआ है कि महासुख का मतलब क्या होता है और प्रज्ञा और योग से ही महासुख की दशा संभव होती है। क्लियर है। तो महासुख निर्वाण प्राप्ति में बाधक है, तो इस वाले में ये नहीं है। हालांकि इसमें क्या होगा, जो ऊपर की तीन है ये क्या है, सही है। क्लियर है। तो विकल्प नंबर तीन क्या है इसका, सही है। क्लियर है। आगे है देखिए अगला प्रश्न, गोरख जगायो जोग भक्ति बगायो लोग, इन पंक्तियों में तुलसी का क्या अभिप्राय है? तो एक बात तो क्लियर यहां से हो गई कि ये पंक्तियां किसकी हैं, तुलसीदास की हैं। फिर तुलसी का इसमें कहने का आशय क्या है, तो इसमें देखिए ए और सी सही किया हुआ है। नाथपंथ का हठयोग मार्ग हृदय पक्ष शून्य है, ठीक है, जो हठ योग मार्ग है वो हृदय पक्ष शून्य है और तो सी है देखिए, योगियों की रहस्य भरी बानियों से जनता की भक्ति भावना दब गई थी। तो ये दो चीज़ें क्या है, ये सही हैं। जबकि तीसरा देखिए बी क्या है, देखिए जनता हठयोग को पसंद करती थी, ऐसा नहीं था। फिर जनता भक्ति मार्ग से विमुख हो गई थी, ऐसा भी इसमें नहीं है। क्लियर है। अगला प्रश्न हम देख लेते हैं कि न नागरिक या विधि की न लेई खोजा पावा तेई चिन्ह, पै सुठी आगम पंथ बड़ बांका तस मार्ग जस सुई न नाका। तो शुक्ल के अनुसार उक्त पंक्तियों में प्रयुक्त चारी बसेरे से क्या अभिप्राय है? चारम धर्मशालाएं या फिर प्रत्याहार, धारणा, ध्यान और समाधि नामक योग के अंग, शरीयत, तरीकत, मारिफत और हकीकत नामक चार सोपान, या फिर धर्म, अर्थ, काम और मोक्ष नामक पुरुषार्थ। तो चारी बसेरे से देखिए शुक्ल का क्या पूछा क्या है, अभिप्राय क्या है। तो इसमें देखिए विकल्प नंबर दो और तीन, बी और सी क्या है, सही है। प्रत्याहार, धारणा, ध्यान और समाधि नामक योग के अंग, फिर जो शरीयत, तरीकत, मारिफत, हकीकत, तो ये किसमें है, ये सूफी काव्य के अंतर्गत आते हैं। ठीक है, तो बी और सी क्या है, ये शुक्ल जी के अनुसार सही है, मतलब इसमें क्लियर है। प्रश्न नंबर तेईस, अगला प्रश्न हम देख लेते हैं। जाके कुटुंब सब ढोर ढवंत फिर फिर ही अजु हूँ बनारसी आस पासा अचार सहित विप्र कर यहाँ दंड उती तित तने रविदास दासानुदासा। इन पंक्तियों में किन भावों की अभिव्यंजना हुई है? लोक व्यवहार की, वर्ण व्यवस्था की, विनय की या फिर गर्भोक्ति की। तो रविदास जी की, रैदास जी की पंक्तियां हैं, इसमें इन्होंने किन चीज़ की अभिव्यंजना की है, किस चीज़ की? देखिए विकल्प नंबर ए, बी और सी ये है करेक्ट। लोक व्यवहार, वर्ण व्यवस्था और विनय की बात इन्होंने इसमें कही है। चलिए अगला प्रश्न देख लेते हैं हम। झूठो है झूठो है झूठो सदा जगु संत कहंत जे अंतु लहा है ताको सह सट संकट कोटि काड़त दंत करंत हा है। तो देखिए तुलसीदास क्या कहना चाहते हैं इन पंक्तियों में, ठीक है। तो ये भी पंक्ति किसकी है, तुलसीदास की पूछी गई है। तो तुलसीदास की पंक्तियों का देखिए आशय क्या है वो पूछा गया है। तो परीक्षा में प्रश्न किस तरीके से पूछे जा रहे हैं, देखिए पहले की तरह क्या होता है कि सिंपल प्रश्न नहीं पूछ लिया पूछा जा रहा है अब आपको, कि जैसे पहले होता था कि रचना किसकी है या फिर उसमें क्या भाव है, इस तरीके से पूछ लिया जाता था। लेकिन अब जो है पंक्ति को देखकर उसका आशय पूछा जा रहा है और अधिकतर प्रश्न आप देखेंगे कि इसी तरीके के ही पूछे जा रहे हैं, है ना। तो इसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा, हमें जो हमारा पाठ्यक्रम अब लगा है, जो 2019 के बाद ही ये पाठ्यक्रम हमारे शामिल हुआ, जिसमें हमारा तुलसीदास का क्या है, जो रामचरितमानस का मानस है उसका उत्तरकांड लगा है। तो हो सकता है उसकी कुछ इस तरीके से कुछ ऐसी ही पंक्तियां मिले हमें देखने को, और इस तरीके से हमें उनका अर्थ जानना हो कि उसमें क्या कहना चाहा है। तो ये वाली पंक्तियां देखिए तीसरी पंक्ति में पूछा है, इतना लंबा दे दिया, आपका टाइम भी खा लिया, ठीक है। तो ये सिर्फ आपको उलझाने के लिए एक तरीके से कि तीसरी पंक्ति में तुल-, तुलसीदास क्या कहना चाहते हैं। तो जानपनी को गुमान बढ़ो, तुलसी के विचार गंवार महा है, उन्हें अपने ज्ञानीपन का बहुत अभिमान है।
ठीक है, और वे स्वयं महागंवार हैं। तो तीसरी पंक्ति में ये दो चीजें ही हैं जो इसमें मेंशन की हुई है। संसार को झूठा कहने वाले महागंवार है, ये इसमें नहीं कहा गया, जानकी जी तो ये भी नहीं है, ठीक है। तो बी क्या है इसका सही उत्तर होगा विकल्प नंबर ए और बी, मतलब ए और बी क्या है सही है। तो कोड क्या है इसके नीचे दिए हुए देखिए, ए और बी क्या है सही है, क्लियर है। अगला प्रश्न देख लेते हैं हम, निम्नलिखित काव्य पंक्तियों के आशय। तो देखिए यहाँ पर भी काव्य पंक्तियों के ही आशय पूछा गया है। उर में माखन चोर गड़े, अब कैसे हूँ निकसत नहीं उधो, तिरछे हवे जो अड़े। गोपी के दिल में कृष्ण बस गए हैं, या फिर वह उन्हें दिल से निकालना चाहती हैं लेकिन निकलते ही नहीं, वह उन्हें दिल में बसाए रखना चाहती हैं। तो आप इसको बहुत सिंपल सा याद कर सकते हैं कि गोपियाँ तो कभी चाहती नहीं थी कि कृष्ण जो है उनके दिल से निकले, तो बी तो इसमें से होगा ही नहीं। बाकी चार चीज़ें आपने पढ़ ली कि कृष्ण को दिल से निकाल पाना गोपी के लिए असंभव था, वो तो ऑब्वियस सी बात था कि था, तो आपने बी को सिर्फ साइड कर देना था, बाकी चीज़ें इसमें होनी थी। तो विकल्प नंबर चार देखिए ए सी और डी इसमें सही होगा। अगला प्रश्न देख लेते हैं, रीतिमुक्त कविता की विशेषताएं पूछी गई हैं। तो देखिए विशेषताएं अक्सर पूछ ली जाती हैं, कभी द्विवेदी युग की विशेषताएं पूछ रहे हैं, कभी आपका जो रीतिमुक्त कविताएं या रीतिकालीन जो कविताएं समस्त पूछी जा सकती हैं, तो उसको भी थोड़ी थोड़ी हर एक युग की हमें प्रवृत्तियों के बारे में पता होना चाहिए, चाहे प्रयोगवाद हो चाहे आधुनिक कविता की हो, है ना, उनमें कौन कौन सी चीज़ें हैं वो भी समझ लेना है एक बार परीक्षा से पहले ज़रूर। देखिए इसमें आंतरिक अनुभूतियों का काव्य है ये, या फिर मूलतः आत्म प्रधान और व्यक्तिगत है, या फिर सभी प्रकार के रूढ़ियों से मुक्त है, या फिर अभिव्यंजना में वह अभिधा मूलक है। तो देखिए इसमें क्या है, ए बी और सी सही होगा। आंतरिक अनुभूतियों का काव्य, ठीक है, आत्म प्रधान और व्यक्तिगत, ठीक है, तभी तो इसको रीति मुक्त कहा गया। सभी प्रकार की रूढ़ियों से क्या है वो मुक्त है, रीति मुक्त, क्लियर है। तो ये तीन चीजें इसमें हैं। अगला प्रश्न है देखिए कि सुंक पुंज से फूली रहे सु लागी उर्दो जो वियोग तिहारे, मातो मातो फिरे न घिरे अबलानी पे जान मनोज में डारत मारे। तो इन पंक्तियों में भावाव्यंजना में कौन सा रूप व्यक्त हुए हैं? तो भावाव्यंजना के कौन कौन रूप इसमें व्यक्त हुए हैं इन पंक्तियों में, ये चीज पूछी गई। देखिए उक्ति वैचित्र्य, चमत उक्ति चमत्कार, उक्ति विपर्य या फिर उक्ति सादृश्यता। तो इसमें जो सही उत्तर होगा देखिए ए बी और सी, उक्ति वैचित्र्य है, उक्ति चमत्कार है और उक्ति विपर्य है। तो ये क्या है, ये हम पढ़ेंगे जब हम पूरा का पूरा अपना जो अलंकारों वाली सीरीज है वहां पर हम इस चीज को अच्छे से देखेंगे। चलिए अगला प्रश्न देख लेते हैं, मीराबाई के पदों में मुख्य चीज क्या है? अपूर्व भाव विह्वलता, रहस्यानुभूति, आत्मसमर्पण या भगवत विरह की पीड़ा की उत्कट अभिव्यक्ति। तो देखिए इसमें क्या है, अपूर्व भाव विह्वलता तो है ही है, है ना, और रहस्यानुभूति इसमें देखने को नहीं मिलेगी। फिर आत्मसमर्पण, और आत्मसमर्पण मतलब ईश्वर के प्रति भगवत विरह की पीड़ा की उत्कट अभिव्यक्ति। तो ए सी और डी इसका क्या है, सही होगा। अगला प्रश्न है, खड़ी बोली शब्द का प्रयोग साहित्यिक हिंदी खड़ी बोली के अर्थ में होता है या फिर दिल्ली मेरठ के आसपास की लोक बोली के अर्थ में होता है। खड़ी बोली का उद्भव शौरसेनी अपभ्रंश के उत्तरी रूप से हुआ है या खड़ी बोली में लोक साहित्य बिल्कुल भी नहीं है। तो देखिए खड़ी बोली के संबंध में भी हमने अपनी जो पहली वाली वीडियोस हैं उसमें अच्छे से बताया हुआ कि खड़ी बोली के संबंध में कौन कौन सी चीज़ें सही हैं और कौन सी इसमें गलत हैं। तो इसका जो सही उत्तर होगा देखिए विकल्प नंबर तीन, ए बी और सी इसमें क्या है, सही है। ठीक है, खड़ी बोली में साहित्य, लोक साहित्य बिल्कुल भी नहीं है, ऐसा नहीं है, खड़ी बोली में लोक साहित्य है। क्लियर है। प्रश्न नंबर इकतीस, निम्नलिखित विकल्पों में से किसका संबंध रामधारी सिंह दिनकर से है? तो दिनकर देखिए कि इनका संबंध किससे, कामाध्यात्म की समस्या, पौराणिक प्रसंग में भारत चीन युद्ध का युगीन संदर्भ, युद्ध दर्शन या फिर सुधारवाद। तो देखिए इनमें से कौन से ऐसे विकल्प हैं जिनसे इनका संबंध था से है? कामाध्यात्म की समस्या, पौराणिक प्रसंग में प्राचीन पौराणिक प्रसंग में भारत चीन युद्ध का युगीन संदर्भ, युद्ध दर्शन या फिर सुधारवाद। यहाँ पर दर्शन दो बार हो गया है, आप इसको एक बार ही रखिएगा। क्लियर है। तो इसमें देखिए एक, दो और तीन, ये तीनों चीजें क्या है, ये रामधारी सिंह दिनकर से संबंधित है। अपनी रचनाओं में कहीं ना कहीं इन्होंने इस चीज का क्या है वर्णन किया हुआ है, सिर्फ सुधारवाद को छोड़ के। क्लियर है। निम्नलिखित में से किन का संबंध सच्चिदानंद, हीरानंद, वात्स्यायन, अज्ञेय से है? तो इसका जो सही उत्तर होगा देखिए एक, तीन और चार, आत्मचेतस, बावरा अहेरी, जापानी लोक कथा का रचनात्मक उपयोग। तो इनका संबंध किसके है, ये है अज्ञेय से। नेक्स्ट है देखिए निम्नलिखित में से कौन कौन प्रेमचंद की कहानियों के पात्र हैं? तो प्रेमचंद की कहानियों के पात्र पूछे गए हैं, देखिए लहना सिंह, पंडित बुद्धराम, अमीना या फिर सुनंदा। क्लियर है। तो देखिए प्रश्न नंबर तैंतीस है, इसका जो सही उत्तर होगा देखिए जो प्रेमचंद की कहानियों के पात्र हैं पंडित बुद्धराम और अमीना। अमीना कौन थी? जो हमीद की दादी थी, है ना। तो पंडित बुद्धराम और अमीना ये हैं किसके, प्रेमचंद की कहानी के पात्र। निम्नलिखित में से हजारी प्रसाद द्विवेदी द्वारा रचित निबंध संग्रह है आलोक पर, माटी हो गई सोना, विचार और वितर्क, कुछ उथले कुछ गहरे। यहाँ पर उतले हो गया, ठीक कर लेना इसको, है ना, कुछ उथले कुछ गहरे। तो इनमें से देखना है कि कौन जो है हजारी प्रसाद द्विवेदी द्वारा रचे गए निबंध हैं। तो ये सिंपल प्रश्न पूछे जा रहे हैं साधारण से कि कौन से हैं और कौन से नहीं हैं। तो देखिए आलोक पर उनका ही निबंध है और विचार और वितर्क उनका है, ठीक है ना। तो क्लियर है। पैंतीस का क्या होगा, पहला और तीसरा इसमें क्या है, सही है। फिर अगला है निम्नलिखित में से कौन सी रचनाएं दलित आत्मकथाएं हैं? तो देखिए दलित आत्मकथा को भी हम नहीं छोड़ सकते, दलित आत्मकथा भी नहीं, दलित उपन्यास, और इनके बारे में बहुत चीज़ें पूछी जाती हैं, ठीक है। तो अपने अपने पिंजरे हैं, मुड़ मुड़ कर देखता हूँ, या फिर मेरी पत्नी और भेड़िया, गर्दिश के दिन। तो इनमें से देखिए जो क्या है, जो आपका दलित आत्मकथाएं हैं वो है मेरी पत्नी और भेड़िए और फिर अपने अपने पिंजरे। तो ये दो क्या हैं, दलित आत्मकथाएं हैं, जबकि दो नहीं हैं, ठीक है। अगला प्रश्न देख लेते हैं, निम्नलिखित में से किन लेखकों का संबंध यथार्थवाद से है? तो देखिए यथार्थवाद से पूछा गया है मादाम बावेरी, और John Locke, S P Hunting Huntington या फिर क्लॉड लेवी स्ट्रॉस। तो एस पी हटिंगटन का मतलब है सैमुअल पी हटिंगटन, है ना। तो इनमें से किन लेखकों का संबंध जो है यथार्थवाद से है? तो इसमें देखिए जो सही है उत्तर होगा वो होगा मादाम बावेरी और जॉन लॉक। तो इनका संबंध किससे था? यथार्थवाद से था। क्लियर है। फिर अगला प्रश्न देख लेते हैं, निम्नलिखित में से कौन से नाटक प्रेमचंद द्वारा रचित हैं? तो देखिए प्रेमचंद के द्वारा रचे गए नाटक डिक्टेटर, संग्राम, बड़े खिलाड़ी या प्रेम की वेदी। तो इसमें से जो सही उत्तर है देखिए प्रेमचंद के जो नाटक हैं वो है संग्राम और प्रेम की वेदी। तो विकल्प नंबर दो और चार। अगला प्रश्न देख लेते हैं, साधारणीकरण के विषय में कौन से कथन सही हैं? तो देखिए साधारणीकरण जो रस वाला है ना, रस का साधारणीकरण होता है, तो वहीं से प्रश्न पूछा गया है। यहाँ पर देखिए ये जून 2019 में सॉरी अठारह में पूछा गया है कि साधारणीकरण रसस्वाद के बाद की प्रक्रिया है, या साधारणीकरण आलंबनत्व धर्म का होता है, या साधारणीकरण के लिए भोजकत्व व्यापार अनिवार्य है, साधारणीकरण के बिना भी रस अनुभूति संभव है। तो इसमें देखिए जो सही उत्तर होगा वो होगा बी और सी। आलंबन आलंबनत्व धर्म का होता है और उसके लिए क्या है, भोजकत्व व्यापार अनिवार्य है। क्लियर है। तो ये क्या चीज़ें हैं ये हम विस्तार से इसको जब हम इसके बारे में पढ़ेंगे वहाँ पर देखेंगे। तो चलिए अगली चीज़ देख लेते हैं कि नीलोत्पल के बीच समाये मोती से आंसू के बूंद, उक्त काव्यांश के लिए कौन सा कथन सही है? आखिरी प्रश्न है ये हमारा आज का। इसमें अलंकार ध्वनि है या यह रस ध्वनि का उदाहरण है, या फिर इसमें अत्यंत तिरस्कृत वाच्य ध्वनि है, या फिर यह लक्षण लक्षणा पर आधारित है। तो देखिए इसका जो सही उत्तर होगा ए और सी, इसमें अलंकार ध्वनि है और इसमें अत्यंत तिरस्कृत वाच्य ध्वनि है। तो ये भी हम काव्यशास्त्र के अंतर्गत जब हम ध्वनि के बारे में पढ़ेंगे वहाँ पर हम इनको अच्छे से समझेंगे कि ये जो अलंकार वगैरह वगैरह या फिर आपका ध्वनि जो है ये किसके अंतर्गत किससे कैसे हम इनको याद रख सकते हैं। तो ये थे दोस्तों आज के चालीस प्रश्न। इसके बाद जो हमारे सीक्वेंस वाले प्रश्न हैं वो उनको अब कम पूछा जा रहा है, इसलिए मैंने उनको यहाँ पर नहीं रखा है, क्योंकि अब ज़्यादा से ज़्यादा पाँच आ, आ रहे हैं जब से ये हमारा परीक्षा का जो थोड़ा सा पैटर्न चेंज हुआ है, ठीक है। उससे उसके बाद क्या है कि पाँच ही पूछे जा रहे हैं और जो स्थापना और तर्क वाले हैं वो भी अब पाँच ही प्रश्न पूछे जाते हैं। क्लियर है। तो फिलहाल आज की वीडियो के लिए इतना ही था दोस्तों। अगर आपको इन प्रश्नों में कुछ एक डाउट्स हैं या आपको लगता है कि कुछ एक प्रश्न का उत्तर जो है मैं गलत बता रहा हूं तो आप मुझे करेक्ट कर सकते हैं। आप कमेंट सेक्शन में जाकर मुझे बता सकते हैं कि इस प्रश्न का उत्तर इस तरीके से होगा। तो फिलहाल आज के लिए इतना ही। वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के बीच में शेयर कीजिए और चैनल को subscribe करना ना भूलें। शुक्रिया, जय हिंद।